मेरी किताब मा ने वीरू को एक संदेश दे कर अपनी बेहन के पास भेजा मौसी ने प्यार से वीरू को अंदर बुलाया और बैठक में ले गई बैठक में कदम रखते ही वीरू अचरत से ठिठक गई उसने सोचा बाप रे इतनी सारी किताबे वहाँ नीचे से उपर तक किताबों से भरे खानों वाले दो लंबी दिवारें थी वो आँखे फाड़े देखती रही अंत में उसने साहस करके पूछा क्या आपके पास बच्चों के लिए भी किताबे हैं? मौसी ने कहा हाँ ये देखो ये वाला खाना और ये वाला वीरू ने हैरानी से कहा इतनी धेर सारी किताबे मेरे पास तो इतनी किताबे नहीं हैं मौसी ने कहा यदि तुम चाहो तो मैं पढ़ने के लिए तुम्हें कुछ किताबे दे सकती हूँ तुम्हें किस तरह की किताबे सबसे अधिक पसंद हैं? वीरू ने धीरे से कहा, मुझे मालूम नहीं मौसी ने एक किताब निकाल कर वीरू को पकड़ाई और कहा, तुम यह किताब पढ़कर देखो वीरू घबरा कर पीछे हटी और बोली, बाप रे, ये तो बहुत मोटी है मौसी ने सुझाओ दिया, अच्छा, तो फिर शायद ये वाली ठीक रहेगी वीरू बोली, ये बहुत बड़ी है, मेरे बस्ते में नहीं आएगी मौसी ने एक तीसरी किताब दिखाई, और इसके बारे में क्या खयाल है? वीरू ने किताब के पन्ने पल्टे और ये फैसला किया इसमें पढ़ने के लिए बहुत कम है, इतनी छोटी-छोटी तस्वीरे और ये किताब बहुत पतली है मौसी ने कहा, वीरू मुझे लगता है कि मैं तुम्हारे लिए किताब नहीं चुन सकती ऐसा करना अगली बार जब तुम आओ तो अपने साथ एक फुट्टा लेती आना मौसी ने हसकर कहा, तुम्हें जितनी मोटी किताब चाहिए, तुम नाप कर ले लेना, ठीक है ना? वीरू ने मा के भेजे हुए कागस को मेज पर रखा और भाग खड़ी हुई